हाँ तो दोस्तों, इस वीडियो में एक बार फिर से हम बात करने वाले हैं ग्रैंड लीग की छः टीम के बारे में। फ्रेंड्स, जो मुकाबला खेला जाएगा Punjab Kings versus Delhi Capital के बीच में आज शाम को साढ़े सात बजे, उसके बारे में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। छः ग्रैंड लीग के टीम के साथ मैं यहाँ पर आपको देने वाला हूँ स्मॉल लीग की टीम, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स आपको एक काम करना है, अगर आपने अभी तक हमें टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो फ्रेंड्स जरूर से हमें टेलीग्राम पर फॉलो कर लीजिएगा। टेलीग्राम की लिंक मिलेगी आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। ध्यान रखना, टेलीग्राम मनी गुरुजी के नाम से है, पैंतीस हज़ार यूज़र हमारे साथ जुड़ चुके हैं, लेकिन काफ़ी फ्रॉड बंदे जिन्होंने पूरा टेलीग्राम मेरा कॉपी किया हुआ है, इसीलिए मैंने लिंक दी है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। उसी लिंक से आपको हमें टेलीग्राम पर फॉलो करना है फाइनल अपडेट के लिए और फ्री एंट्री के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं क्या रहेगी आज की हमारी टीम। तो फ्रेंड्स एक नज़र डाल देते हैं मैच डिटेल पर थोड़ा जल्दी से। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं, मुकाबला है Punjab Kings versus Delhi Capital के बीच में 16 तारीख यानी कि आज खेला जाएगा शाम को साढ़े सात बजे से DY Patil sports stadium Mumbai के ग्राउंड पर यह मुकाबला होने वाला है। बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट के बारे में। बाकी जो डिटेल है मैंने अपने स्मॉल लीग वाले वीडियो में दे दी है मनी गुरुजी ऑफिशियल चैनल पे, तो यहाँ पर हम ओनली जो मेन मेन चीज़ें हैं उनके बारे में बात करने वाले हैं। अब बात कर ले पिच रिपोर्ट के बारे में, तो भैया ये जो ग्राउंड है वो पूरी तरह से जाना जाता है एक बैलेंस विकेट के लिए, बल्लेबाजी अनुकूल विकेट हम नहीं कह सकते। हालांकि ये जो विकेट है यहाँ पर आप देखोगे कि डेढ़ सौ से कम रन, मतलब डेढ़ सौ से एक सौ उनसत्तर के बीच में रन स्कोर यहाँ पर ज़्यादा बना है, मतलब एक सौ उनसत्तर से कम का स्कोर यहाँ पर ज़्यादा बना है, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे, एक सौ सत्तर से ऊपर का स्कोर यहाँ पर थोड़ा कम बना है। इसलिए मैं मान के चल रहा हूँ एक सौ पचास के करीब स्कोर हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है। जितना ज़्यादा एडवांटेज यहाँ पर बल्लेबाजों को मिलता है उतना ही ज़्यादा यहाँ पर गेंदबाजों को भी मिलता है। बात कर लेते हैं दोनों ही टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में, उसके बाद डायरेक्टली हम बात करेंगे छह ग्रैंड लीग टीम के बारे में। दिल्ली कैपिटल टीम से बात करें तो जिस तरह की न्यूज़ आ रही है, पृथ्वी शॉ इस मैच में खेल सकते हैं, चाहे वो केएस भरत की, मतलब जो केएस भरत खेले थे लास्ट मुकाबले में, तो उनकी जगह पृथ्वी शॉ आ सकते हैं। हालांकि और कोई न्यूज़ आती है तो मैं आपको टेलीग्राम पर दे दूंगा। फिर डेविड वार्नर है, मिचेल मार्श है, ऋषभ पंत है, ललित यादव है, रोमन पोवेल। फिर हम देखेंगे यहाँ से अक्षर पटेल, शार्दुल ठाकुर, चेतन साकरिया की जगह इस मैच में खलील अहमद खेल सकते हैं, फिर कुलदीप यादव और नोरखिया। तो कुछ इस प्रकार रह सकती है दिल्ली कैपिटल की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। पंजाब टीम से बात करें तो पंजाब टीम से भी आप देख सकते हो जॉनी बेयरस्टो के साथ में सिख इस मैच में आपको ओपन करते हुए नजर आ सकते हैं। जॉनी बेयरस्टो लास्ट के दो मुकाबले काफ़ी शानदार खेले। फिर भानुका राजापक्सा है, मयंक अग्रवाल, लियाम लियाम लिविंगस्टोन, जितेश शर्मा, ऋषि धवन। फिर हम देखेंगे यहाँ से रबाड़ा, राहुल चाहर। इस मैच में हरप्रीत बरार की जगह संदीप शर्मा को खिलाया जा सकता है और अर्शदीप सिंह। तो कुछ इस प्रकार रह सकती है दोनों ही टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। कोई भी चेंजेस होगा मैं आपको टेलीग्राम पर बताऊंगा टॉस के बाद में। देख लेते हैं क्या रहेगी आज की हमारी स्मॉल लीग की टीम और ग्रैंड लीग की टीम। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम बात कर लेते हैं स्मॉल लीग टीम के बारे में, उसके बाद हम बात करेंगे ग्रैंड लीग टीम के बारे में। फ्रेंड्स जो स्मॉल लीग टीम में आपको देने वाला हूं वो देने वाला हूं फैन टू प्ले के ऐप पर। फैन टू प्ले बहुत अच्छा ऐप है, अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो जाकर एक बार डाउनलोड कीजिएगा।
क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर 100 परसेंट बोनस लीग चलती है। अगर आपके पास बोनस है, अगर आप इसको डाउनलोड करते हो, आपको जो बोनस मिलता है वो आप 100 परसेंट बोनस यूजेबल लीग में यूज़ कर सकते हो, मतलब मतलब बिल्कुल फ्री में आप खेल सकते हो। फिर फ्रेंड्स पहले डिपॉजिट पर ये आपको 200 परसेंट तक बोनस दे रहे हैं, तो वो बोनस भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो, मतलब फिर से आप फ्री में खेल सकते हो। फिर फ्रेंड्स यहाँ पर ये कभी कभी आपको काफ़ी बार ऐसे ऑफर आता है कि लगातार चार मैच, स्टार्टिंग के चार मैच आपको ये फ्री में खेलने का मौका देते हैं, तो वो भी आपके लिए फ़ायदे वाली बात है। और पहले डिपॉजिट पर यहाँ पर एक्स्ट्रा रियल कैश के भी ऑफर आते रहते हैं, तो वो कैश मिलकर भी आप अच्छे से खेल सकते हो। तो बहुत अच्छा ऐप है फैन टू प्ले, अगर डाउनलोड नहीं किया लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एक बार जरूर से डाउनलोड कीजिएगा। स्मॉल लीग टीम की बात कर लें तो विकेट कीपर सेक्शन में मैंने ऋषभ पंत को लिया है और जॉनी बेयरस्टो को लिया है। आप चाहें के एस भरत और जितेश शर्मा से में से भी ट्राई कर सकते हैं, लेकिन इतनी अच्छी लाइव में नज़र नहीं आ रहे हैं। फिर हम बात कर ले बल्लेबाजी सेक्शन की, तो यहाँ पर शिखर धवन मेरी टीम में आ जाते हैं, डेविड वार्नर मेरी टीम में आ जाते हैं और मैंने लिया है भानुका राजापक्षा को। फिर मयंक अग्रवाल, इनका बल्लेबाजी क्रम लगभग नंबर चार नंबर पाँच का रह सकता है इस मैच में। रोमन पोएल का भी लगभग यही नंबर क्रम रहता है, नंबर चार नंबर पाँच। फिर हम देखें नीचे के ऑप्शन में तो सारे ही ऑप्शन हमें रिस्की नज़र आते हैं। तो फिलहाल मैंने भानुका राजापक्षा, डेविड वार्नर और मैंने लिया है शिखर धवन को। दो ऑलराउंडर लेकर चलूंगा, मिचेल मार्श और लिविंगस्टोन, दोनों ही कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस है। फिर अक्षर पटेल को आप ले सकते हो, ऋषि धवन बहुत अच्छा काम कर रहे हैं इस सीजन में, तो जरूर ट्राई कर सकते हो आप ग्रैंड लीग में ऋषि धवन को। बाकी के ऑप्शन में ललित यादव खेलते हैं, तो ललित यादव भी एक अच्छा ऑप्शन आपके लिए हो सकता है, लेकिन रिसेंटली मैचों में कोई इतना अच्छा काम इन्होंने नहीं किया है। तो लिविंगस्टोन और मिच मार्श को मैं लेकर चलूँगा। चार गेंदबाज मैंने लिए हैं, मैंने रबाडा को लिया है, नोरखिया को लिया है, फिर राहुल चाहर को मेरी लिए टीम में लिया और मैंने लिया यहाँ से कुलदीप यादव को। ऑप्शन आपके पास चेतन साकरिया का भी है, अगर खलील अहमद खेलते तो खलील अहमद हमारे लिए मस्ट पिक रहेंगे। फिर शार्दुल ठाकुर को आप ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं। बात कर लेते हैं फैन टू प्ले ऐप की स्मॉल लीग की टीम के बारे में, तो आप देखोगे जॉनी बेयरस्टो, शिखर धवन और भानुका राजापक्षा को मैंने लिया है, डेविड वार्नर, ऋषभ पंत को मैंने लिया है, फिर मिच मार्श बल्लेबाजी के साथ गेंदबाजी से भी कंट्रीब्यूट करते हैं, इसलिए मेरे कैप्टन भी हैं। फिर लिविंगस्टोन, राहुल चाहर, रबाडा और कुलदीप यादव और नोरकिया। तो एक परफेक्ट टीम मुझे नजर आती है। हालांकि खलील अहमद खेलते तो आप खलील अहमद को ट्राई कर सकते हो राहुल चाहर की जगह पर, या आप चाहें तो दूसरी जगह पर भी यहाँ पर चेंजेस कर सकते हो, लेकिन ध्यान रखना फैन टू प्ले ऐप जरूर डाउनलोड कीजिए, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। बात कर लेते हैं छः ग्रैंड लीग टीम के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको देने वाला हूँ छः ड्रीम की ग्रैंड लीग की टीम। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं टीम वन की। Jonny Bairstow, Shikhar Dhawan, Bhanuka Rajapaksa, David Warner, Rishabh Pant को मैंने लिया है। फिर ऋषि धवन बहुत अच्छा काम कर रहे हैं इस सीज़न में। कुलदीप यादव, मिच मार्श मेरी टीम में आ जाते हैं, वहीं पर नोरकिया अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। फिर लिविंगस्टोन ने बल्लेबाजी से बहुत अच्छा काम किया इस सीजन में, साथ ही साथ रबाडा भी बहुत अच्छी लाइन में नजर आ रहे हैं। तो ये मेरी पहली टीम होगी ग्रैंड लीग की। ध्यान रखना इसी टीम से आप चार से पाँच टीम बना सकते हो, only captain vice captain change करके। जैसा कि एक टीम में मैंने मिच मार्श और डेविड वार्नर को कैप्टन वाइस कैप्टन किया है, दूसरी टीम में आप रबाडा और शिखर धवन को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, तीसरी टीम में आप जॉनी बेयरस्टो, शिखर धवन को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो या लिविंगस्टोन को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। इस तरह से ओनली आपको कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज करने हैं। तो ये मेरी पहली टीम है। सेकंड टीम की बात करें तो सेकंड टीम में मैंने एक ही चेंज किया है। फिलहाल हम बात कर लें जॉनी बेयरस्टो, शिखर धवन, राजापक्सा मेरे फिक्स रहेंगे।
David Warner, Rishabh Pant, Mitch Marsh और लिविंग स्टोन। फ्रेंड्स इस मैच में जो प्लेयर है थोड़े सेलेक्टेड है तो टीम से ज़्यादा छेड़छाड़ हमें बिल्कुल नहीं करनी है। फिर यहाँ से कुलदीप यादव, रबाडा, नोरकिया मेरे फिक्स रहेंगे। यहाँ पर मैंने क्या किया है, ऋषि धवन की जगह चेतन साकरिया को लिया है। बाकी ध्यान रखना कैप्टन वाइस कैप्टन मैंने नहीं बनाया, कैप्टन वाइस कैप्टन आपको माइंड से बनाना है तभी आपकी रैंक आएगी। फ्रेंड्स चेतन साकरिया को लेने का मकसद यही था, बहुत अच्छे गेंदबाज है, डेथ ओवर में भी गेंदबाजी करते हैं तो एक तरफा आपको विन भी करवा सकते हैं। फिर तीसरी टीम की बात करें, तीसरी टीम में एक बैलेंस टीम नजर आती है। फिर से यहाँ पर मेरे विकेट कीपर फिक्स रहेंगे, बल्लेबाजी सेक्शन मेरा फिक्स रहेगा, ऑलराउंडर सेक्शन मेरा फिक्स रहेगा। फिर रबाडा, राहुल चाहर, नोरकिया अच्छी चॉइस लग रहे। यहाँ पर मैंने लिया है खलील अहमद को। ध्यान रखना अगर खलील अहमद इस मैच में नहीं खेलते तो इनकी जगह अर्शदीप सिंह हो गए, उन्हें हम अपनी टीम में ट्राई कर सकते हैं, बहुत अच्छे गेंदबाज है। या आप चाहे तो अक्षर पटेल को लेकर चल सकते हैं, तो एक परफेक्ट टीम आपकी फिर से फिर से बन जाएगी। फिर नेक्स्ट टीम की बात करें तो फ्रेंड्स फोर्थ जो मेरी टीम होगी वो थोड़ी सी हटके आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर आप देखोगे दो चेंजेस मैंने किए। यहाँ पर मैंने मयंक अग्रवाल को लिया है और मैंने लिया है रोमन पोवेल को। अगर मिडिल ऑर्डर थोड़ा सा चलता है, दोनों मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज है, अगर टॉप ऑर्डर जल्दी गिरता है तो मिडिल ऑर्डर बहुत अच्छा काम कर सकता है। फिर ऑलराउंडर फिक्स रहेंगे मिच मार्श और लिविंगस्टोन, कुलदीप यादव, रबाडा, राहुल चार और नोरकिया फिक्स रहेंगे। गेंदबाजी में चारों को मैं ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रहा हूँ क्योंकि चारों के चारों विकेट टेकिंग गेंदबाज और इस मैच में मुझे लगता है कि चारों में से चारों अच्छे पॉइंट देकर जा सकते हैं और ऑलराउंडर तो अच्छे पॉइंट दे ही रहे। वहीं पर जॉनी बेयरस्टो और शिखर धवन अच्छा काम कर रहे हैं। मयंक अग्रवाल और रोमन पोवेल थोड़ी सी डिफरेंशियल पिक है, कैप्टन वाइस कैप्टन से हमारी अच्छी रैंक आ सकती है। नेक्स्ट टीम की हम बात कर लें तो नेक्स्ट टीम आप देखोगे, नेक्स्ट टीम मैंने पूरी फेवर की है दिल्ली को, क्योंकि यहाँ पर मिच मार्श, कुलदीप यादव, खलील अहमद, और खलील अहमद नहीं खेलेंगे तो चेतन साकरिया को ले लेंगे। कॉम्बिनेशन वही बनाना जो कॉम्बिनेशन, काफ़ी बार लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि टीम मैंने दी है लेकिन कोई प्लेयर नहीं खेल रहा। कॉम्बिनेशन आपको पकड़ना है ना कि आपको टीम पकड़नी है। कहने का मतलब अगर खलील अहमद नहीं खेलेंगे तो एक गेंदबाज हम लेंगे, अगर पृथ्वी शॉ इस मैच में नहीं खेलेंगे तो इनकी जगह हम दूसरे बल्लेबाज को ले लेंगे, कॉम्बिनेशन वही रहेगा, समझ रहे हो आप, ठीक है। टीम को चेंज नहीं करना है। फिर यहाँ से नोरकिया और लिविंगस्टोन, तो वहीं पर डेविड वार्नर, पृथ्वी शॉ, ऋषभ पंत को मैंने इसलिए लिया, विकेट कीपिंग करते हैं, वहाँ पर उनको पॉइंट देकर जाते हैं और 10-15 रन भी बनाएंगे तो एक विकेट जितना तो आराम से काम कर सकते हैं। फिर शिखर धवन, भानुका राजापक्सा, लिविंगस्टोन और जॉनी बेयरस्टो, तो ये जो टीम है थोड़ी सी फेवर करती हुई नजर आ रही है वो आ रही है दिल्ली को। अब नेक्स्ट टीम की बात कर लें, अब नेक्स्ट टीम आप देखोगे थोड़ी सी फेवर करती हुई नजर आएगी आपको पंजाब। पंजाब को Jonny Bairstow, Shikhar Dhawan, Bhanuka Rajapaksa, Livingstone, Rabada, Rahul Chahar, Arshdeep Singh, Nortje, Mitch Marsh, David Warner और ऋषभ पंत। तो ये कॉम्बिनेशन भी मुझे बहुत ज़्यादा बेहतरीन नज़र आता है। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की छः ग्रैंड लीग की टीम। लेकिन ध्यान रखना वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना और साथ ही साथ जो लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है टेलीग्राम की, मनी गुरुजी नाम से टेलीग्राम है, पैंतीस हज़ार यूज़र हमारे साथ जुड़ चुके हैं, बिल्कुल फ्री में आपको रोजाना टेलीग्राम पर खेलने को मिल रहा है, इसीलिए ज़रूर ज्वाइन कीजिए। फाइनल अपडेट भी आपको वहीं पर मिलेगी, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। Thank you very much.